दिल्ली की सीमाओं पर किसानों का प्रदर्शन जारी है। किसान दिल्ली के फाइव एंट्री पॉइंट्स को सील करने की तैयारी में हैं। आपको बता दें कि केंद्र के कृषि बिलों के खिलाफ किसानों का आंदोलन आज सोमवार को पांचवें दिन भी जारी रहा। किसानों के जमावड़े को देखते हुए पुलिस ने सिंधु और टीकरी बॉर्डर को आवाजाही के लिए बंद कर दिया है। बुराड़ी में निरंकारी समागम ग्राउंड पर मौजूद किसानों का प्रदर्शन जारी है। उधर गाजीपुर गाजियाबाद बॉर्डर पर पुलिस ने बैरिकेड्स और सिक्योरिटी बढ़ा दी है। कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि नए कृषि कानून पीएमसी मंडियों को खत्म नहीं करते हैं, मंडियां पहले की तरह ही चलती रहेंगी। सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि कृषि कानून पर गलत फहमी ना रखें। सरकार चाहती है कि सभी किसान बुराड़ी पहुंचे तो बातचीत की जाए, लेकिन किसानों ने रविवार को कहा था कि बुराड़ी नहीं जाएंगे और दिल्ली की घेराबंदी के लिए पांच एंट्री पॉइंट्स पर धरना देंगे। किसान नेता बलदेव सिंह सिरसा बोले, हमारे पास इतना राशन है कि चार महीने भी हमें रोड पर बैठना पड़े तो बैठ लेंगे। गाजियाबाद बॉर्डर पर प्रदर्शनकारी किसानों की पुलिस से हाथापाई हुई। हालांकि बाद में यहां किसानों ने भजन भी गाए। उधर सरकार अपनी स्ट्रेटेजी बनाने में जुटी है। गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा के घर रविवार रात बैठक की। किसान आंदोलन के चलते हाईवे का नजारा मिनी पंजाब जैसा हो गया है। ट्रॉलियों को ही किसानों ने घर बना लिया है। यही खाना बन रहा है तो यही नहाने और कपड़े धोने का इंतजाम है। जगह जगह लंगर लगे हैं। धरने वाले धरने पर बैठे हैं, खाना बनाने वाले खाना बना रहे हैं। सभी को अलग अलग जिम्मेदारियां दी गई हैं। किसान नेता बलदेव सिंह सिरसा ने कहा कि सरकार ने ये शर्त रखी थी कि हम हाईवे खाली कर बुराड़ी जाएं। शर्त अपमानजनक है। हम बुराड़ी मैदान में नहीं जाएंगे क्योंकि वह ओपन जेल है। इसका सबूत भी है हमारे पास। उत्तराखंड के तेजिंदर सिंह विर्क की अगुवाई में किसान दिल्ली के जंतर मंतर जाना चाहते थे। दिल्ली के प्रशासन और पुलिस ने उनके साथ धोखा किया है। उन्हें जंतर मंतर न ले जाकर बुराड़ी पार्क में कैद कर दिया। किसान नेता ने कहा कि हम ओपन जेल में जाने की बजाय सोनीपत, रोहतक के बहत्तरगढ़, जयपुर से दिल्ली हाईवे, मथुरा आगरा से दिल्ली हाईवे, गाजियाबाद से आने वाले हाईवे जाम करेंगे और दिल्ली की घेराबंदी करेंगे। पांच एंट्री पॉइंट्स पर धरना देंगे।
हमने रहने के लिए ट्रैक्टर ट्रॉली को घर जैसा बना रखा है। हम लंबे दौर की तैयारी करके आए हैं। किसानों ने कहा कि हमने एक कमेटी बनाई है, यही पांचों पॉइंट्स पर धरने प्रदर्शन का संचालन करेगी। किसी भी राजनीतिक दल को स्टेज पर बोलने की इजाजत नहीं है। कांग्रेस, आप या कोई भी राजनीतिक दल के लोग हमारे स्टेज पर स्पीकर के तौर पर नहीं बोलेंगे। इनके अलावा दूसरे संगठनों के जो संचालक कमेटी के तय नियमों को मानेंगे, उन्हें बोलने की इजाजत दी जाएगी। इसके साथ ही किसानों ने यह भी कहा कि वे बुराड़ी में मौजूद अपने साथियों को वापस बुलाएंगे। बुराड़ी में किसानों का एक ग्रुप पहले से ही डेरा डाले हुए हैं। इससे पहले गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि किसान बुराड़ी मैदान पर इकट्ठे हों, इसके बाद उनसे बात की जाएगी। किसान संगठन पहले ही कह चुके हैं कि वे दिल्ली घेरने आए हैं, न कि दिल्ली में घिर जाने के लिए।
ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਤੇ ਅੱਗੇ ਰਖੀਐ ਜਿਸੀ ਸੈ ਦਰਬਾਰ ਗੋਹਾਂ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਸੋਂ ਧਰੇ ਪਿਆਰ। ਨਗਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਨਾਨਕ ਤੇਰਾ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ। ਆਪਿਆ ਨ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ। ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ। ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁਖ ਪਰਹਰ ਕੇ ਨਾਇ ਚਲੇ।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.